Hello everyone, मेरा नाम राजीव है और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं String. सो ये Python series का फिफ्थ वीडियो है मेरा। इसके पहले हम लोगों ने डेटा टाइप पे बात किया था और डेटा टाइप के बाद हम लोगों ने फर्स्ट टू डेटा टाइप देखा I N T, और दूसरा हमने देखा फ्लोट, और अब हम लोग थर्ड डेटा टाइप देखने जा रहे हैं String. String एक बड़ा टॉपिक है और इसके बाद हम लोग लिस्ट, डिक्शनरी ये सब भी देखेंगे। तो शुरू करते हैं, बात करते हैं String की। तो सबसे पहले String होता क्या है? Series of characters, sequence of कोई भी चीज अगर डबल कोटेशन में या सिंगल कोटेशन में लिखी है Python में तो उसको String बोलेंगे। जैसे डबल कोटेशन में लिखा है हेलो, तो ये क्या है? String. ओके, एक और एग्जांपल लेता हूं। जैसे डबल कोटेशन में लिखा है हे how are you, ये भी क्या है? हमारा एक String. एक और एग्जांपल, अगर डबल कोटेशन में कुछ नहीं है, सिर्फ स्पेस है, तो वो भी String है। आप कुछ भी लिख दो डबल कोटेशन में। ठीक उसी तरीके से सिंगल कोटेशन में भी हम लिख सकते हैं सेम। अगर हेलो सिंगल कोटेशन में लिखा है तब भी ये String है। अगर सिंगल कोटेशन में hey guys how is life, ये मैंने सिंगल कोटेशन में लिखा है, ये भी String है। अगर सिंगल कोटेशन में हमारा सिंपल वन लिखा हुआ है तो ये भी String है। तो हम String को कैसे डिफाइन करेंगे? String is a series of characters, series of characters written in single और डबल कोटेशन। और ये नीचे क्या हो गया? नीचे हम मैंने दोनों तरह का एग्जाम्पल दे दिया है। ओके, तो ये हमारा String है। अब String में दो इंपॉर्टेंट टॉपिक। सबसे पहले ये समझो, String जो हमारा होता है वो ऑर्डर्ड सीक्वेंस में होता है, ठीक है। और String ऑर्डर्ड सीक्वेंस में होता है, इसका सबसे बड़ा फायदा क्या है कि इसमें हम indexing और स्लाइसिंग का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ऑर्डर्ड सीक्वेंस क्या होता है? ऑर्डर्ड सीक्वेंस का मतलब कि अगर एक String है H E L L O hello, तो यहाँ पे एच के बाद ई है, फिर एल है, फिर एल है, फिर ओ है। अब ये इसी ऑर्डर में रहेगा, ऐसा नहीं है कि ये चेंज होके कुछ ऐसा हो जाएगा H L L E O, इसी ऑर्डर में रहेगा। तो इसको हम बोलते हैं ऑर्डर सीक्वेंस। तो ये ऑर्डर सीक्वेंस में हमारा String है, तो इसका सबसे बड़ा फायदा क्या है? सबसे बड़ा फायदा ये है, जस्ट वन मिनट मुझे टाइम दो, मेरा कंप्यूटर हैंग हो रहा है, I don't know ऐसा क्यों हो रहा है। So just give me a minute guys.
Okay, so order sequence समझ में आ गया। ओके, नेक्स्ट हम देखने वाले हैं indexing. तो मैं कलर चेंज कर लेता हूं। indexing, indexing String में क्या होता है? सो, हमारे Python में String में हर कैरेक्टर का अपना इंडेक्स होता है। जैसे एग्जांपल, अगर मैं एक String लेता हूं, सपोज हमारे पास एक String है जो है hello, H E L L O, तो यहाँ पे हर कैरेक्टर का अपना इंडेक्स होगा। जो पहला H है उसका इंडेक्स होगा जीरो, E का वन, L का टू, दूसरे L का थ्री, O का फोर। ओके, एक और एग्जांपल लेते हैं। अगर हमारा String है हे गाइज, तो इसमें इंडेक्स क्या होगा? सो H का जीरो, E का वन, Y का टू। अब हे और गाइज के बीच में जो स्पेस है वो भी एक कैरेक्टर है Python के लिए, तो इसका इंडेक्स थ्री, G का फोर, U का फाइव, Y का सिक्स, S का सेवन। इसके अलावा हमारा रिवर्स indexing भी होता है Python में, रिवर्स इंडेक्स। तो रिवर्स इंडेक्स मतलब indexing इधर से आपका राइट हैंड साइड से स्टार्ट होगा। तो हेलो में O का इंडेक्स हो जाएगा माइनस वन, अब ये माइनस वन से स्टार्ट होता है, ठीक है, माइनस वन, फिर L का माइनस टू, दूसरे वाले L का माइनस थ्री, E का माइनस फोर और H का जीरो ही रहेगा। रिवर्स indexing में भी पहले कैरेक्टर का इंडेक्स जीरो ही होगा। सो, अगर आपको किसी भी String का, जैसे ये हे गाइस, इसका रिवर्स indexing करना है, ठीक है, तो बहुत सिंपल है, कुछ भी टफ नहीं है। पहले कैरेक्टर का जीरो ही होगा। अब राइट हैंड से शुरू करो माइनस वन से, तो S guys का जो एस है उसका माइनस वन, वाई का minus two, minus three, U का माइनस फोर, जी का माइनस फाइव, स्पेस का माइनस सिक्स, वाई का और माइनस सेवन हे का जो ई है उसका। ओके, सो फायदा क्या है रिवर्स indexing का? रिवर्स indexing का फायदा क्या है कि कभी भी कोई पूछेगा कि भाई String का लास्ट कैरेक्टर मुझे चाहिए, तो आपको पता है कि String का लास्ट कैरेक्टर का इंडेक्स माइनस वन होगा ही होगा, तो आप उससे पता लगा सकते हो। तो अभी इसको हम लोग देखेंगे, अभी हम लोग ये पूरा रन करके देखेंगे, ठीक है। सो ये I hope indexing समझ में आ गई होगी। सो चलते हैं थोड़ा सा String को हम जुपिटर नोटबुक में देख लेते हैं और उसके बाद हम स्लाइसिंग पर मूव करते हैं, राइट। सो ये हमारा जुपिटर नोटबुक है। अगर नहीं पता जुपिटर नोटबुक कैसे यूज़ करते हैं तो इस पर मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। एक्चुअली Python series के मैं सारे वीडियोस अब तक के अपलोड कर चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके देख सकते सकते हो। सो String कैसे बनाते हैं? सो डबल कोटेशन में हेलो हमारा String है, रन करते हैं, हेलो आउटपुट इन सिक्सटीन।
मतलब हेलो, आउट मतलब आउटपुट। अब तुम बोल रहे हो आउटपुट में डबल सिंगल कोटेशन में क्यों आ रहा है, डबल कोटेशन में क्यों आ रहा है? क्योंकि मैंने प्रॉपर तरीके से प्रिंट नहीं किया है। इस जुपिटर नोटबुक ने खुद से हमें इस लाइन का, इस एक्सप्रेशन का आउटपुट दे दिया। अगर हमें Python में प्रिंट करना है तो हमें लिखना होगा प्रिंट, और क्या प्रिंट करना है, हेलो। तो आप देखो हमें सिर्फ हेलो आएगा आउटपुट। ओके, अगर हम सिंगल कोटेशन में चाहें तो String बना सकते हैं हेलो, ठीक है। आप चाहो तो ऐसे प्रिंट कर सकते हो, बट ऐसे आप प्रिंट करो, प्रिंट करके भी आउटपुट देख सकते हो, डायरेक्टली भी देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये हमारा String है, राइट। अगर हमें मल्टीपल वर्ड हे पीपल, ये देखो ये भी हमारे String है। अच्छा, एक अगर String है I am Anuj, okay, so computer यहाँ कंफ्यूज हो गया। कंप्यूटर कंफ्यूज क्या हुआ, वो सोच रहा है कि आई के बाद हम String को क्लोज कर रहे हैं, क्योंकि सिंगल कोटेशन आई के बाद भी आ गया है। बट हमें तो I am के बीच में हमारे इंग्लिश में रहता है सिंगल कोटेशन, तो उसको प्रिंट करना है, क्लोज तो अनुज के बाद हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, अगर हमारे String में अंदर सिंगल कोटेशन का यूज हो रहा है तो इस पूरे String को डबल कोटेशन में कर देंगे, सिंपल। अब ये कंप्यूटर के लिए सिंपल हो गया। अगर इसको आप प्रिंट करके देखना चाहते हो, प्रिंट करने से देखो प्रिंट करना क्यों जरूरी है ना। अब मान लो यहाँ पे दो String है, जैसे I am Rahul. अब देखना मैं इस सेल को डायरेक्टली रन करूंगा। सेल को कैसे रन करते हैं, सेल सेल क्या होता है बेसिकली, जिसमें कोड लिखने इसको सेल बोलते हैं। कैसे रन करते हैं, शिफ्ट एंटर। तो देखो क्या आया, I am Rahul, सिर्फ लास्ट वाला। तो अगर आपको पूरा आउटपुट देखना है तो आपको प्रिंट करना पड़ेगा, प्रिंट, और फिर यहाँ पे, और फिर नीचे भी प्रिंट। अब रन करते हैं, देखो दोनों आउटपुट आ गया। Okay fine. Next, string का लेंथ कैसे निकालेंगे? ओके, उससे पहले भी ये देखते हैं कि String को हम वेरिएबल में भी स्टोर कर सकते हैं। एक वेरिएबल एस टी आर, इसके अंदर अगर मैं चाहूँ तो हेलो मैंने एस टी आर में स्टोर कर सकता हूँ। अगर प्रिंट करना है तो प्रिंट एस टी आर, output आ गया। नॉर्मल आप एस टी आर लिख के रन करोगे तब भी आउटपुट दे देगा, बस यही आउट लिख के आएगा और सिंगल में कोटेशन में ही आउटपुट आएगा। ओके, तो हम इस अब अगर देखना है कि एस टी आर का टाइप क्या है, तो हम मैं बता चुका हूँ हमारे Python में एक फंक्शन है टाइप, जो वेरिएबल का टाइप बता देता है। तो किसका टाइप देखना है, एस टी आर का ना। एस टी आर में क्या है स्टोर है, String, तो इसका टाइप क्या होगा, String. आप ऐसे रन करोगे तब भी आउटपुट शो कर देगा, बट बेटर तरीका क्या है कि इसको आप प्रिंट कर दो, पूरा प्रिंट के अंदर लिख दो, जो भी आउटपुट आएगा उसको प्रिंट कर देगा।
प्रिंट, ये देखो क्लास एस टी आर। आप चाहो तो इसको वेरिएबल में भी स्टोर कर सकते हो। टाइप जो भी रिटर्न कर रहा है टी, और आप चाहो तो अब टी को प्रिंट कर दो, print T. So I hope समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है हम String का लेंथ कैसे निकालेंगे। जैसे हमारा एस टी आर जो String है इसमें हेलो स्टोर है, हमें इसका लेंथ जानना है। तो हेलो में लेंथ कितने कैरेक्टर हैं, हेलो में काउंट करो कितने कैरेक्टर हैं, H E L L O, five characters. Index हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है, बट काउंट करेंगे, काउंट तो वन से करेंगे ना, राइट। जैसे आपके घर में, इस चीज़ को ध्यान समझना, घर में चेयर रखा हुआ है पांच ठो, पहला चेयर, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। तो आ, सबको आपने पोजीशन नंबर दे रखा है, पहले का position number zero, one, two, three, four. तो ये जो पोजीशन नंबर है इसको इंडेक्स बोलते हैं। बट अगर आपने मम्मी ने आपकी मम्मी ने पूछा कि बेटा रूम में कितना चेयर है, तो काउंट कैसे करोगे? काउंट तो वन से करोगे ना, one two three four five, बस वही मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। काउंट हम हमेशा वन से करते हैं। तो एस टी आर में हेलो है, अगर इसका हमें लेंथ जानना है तो उसके लिए हमें Python ने फंक्शन दे रखा है जिसका नाम है लेन। तो लेन, और लेन में किसका लेंथ जानना है, एस टी आर का, एस टी आर। अब इसको चाहो तो वेरिएबल में स्टोर कर लो, एल या किसी भी वेरिएबल में, और फिर अगर एल को प्रिंट करोगे तो कितना आएगा, फाइव। एक और String लेते हैं एस टी आर न्यू, मैंने वेरिएबल ऐसी कुछ भी आप ले सकते हो, इसमें है हे गाइज। अब आपको इसका लेंथ जानना है तो डायरेक्ट आप चाहो तो प्रिंट कर सकते हो। प्रिंट फंक्शन कौन सा, लेंथ फंक्शन निकालता है, और पैरेंथेसिस में क्या पास कर देंगे, एस टी आर न्यू, और ये देखो क्या आ गया, eight. Okay, so I hope indexing clear हो गया होगा, लेंथ कैसे निकालते हैं क्लियर हो गया होगा, और इसके अलावा इंडेक्स क्या होता है वो भी क्लियर हो गया होगा। सो, इस वीडियो में बस इतना ही करते हैं। स्लाइसिंग हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, स्लाइसिंग। अब स्लाइसिंग के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है String में, आगे बहुत ज़्यादा काम आएगा, तो इसके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे। Okay, so thank you very much, let's meet in new video.